स्वाबत है आपका Career Academy के YouTube चैनल पर तो आज के लास में मैं आपको हर्याना में HSC में एक नई विकैंसी के बारे मताऊंगा HSC में Group Day के लिए यानि Group Day के लिए नई विकैंसी को अनॉंस किया गया है और ये काफ़ी important विकैंसी हैं लग भग इसमें 18,000 पोस्टें यानि 18,000 पोस्टों को 26 अगस्त को यानि 26 अगस्त को नया notification आया है तो स्टार्ट करते हैं सबसे तहबे HSC हर्याना स्टार्फ सेलेक्शन कमिशन में विकैंसी आई है और ये विकैंसी जो है डेट और पब्लिकेशन आई है 29 अगस्त को फर्म फिरिंग start होगी और लास्ट देट जो है 18 सितमबर यानि लग भग 20 दिन दिए गए है 18 सितमबर को इसकी लास्ट देट है तो ध्यान से पहले आपको फर्म फिरिंग करना होगा फीश डीब्लिक कि डेट जो है 21 सितमबर आएगी यानि 21 डेट इसकी last date है face के लिए अब start करते हैं notice के बारे में कि क्या क्या इसमें important चीजे है सबसे पहले आता है detail of post and qualification यानि जो post ने आई है वो कौन-कौन सी है और क्या उसमें qualification है सबसे पहले category number one जो post की category आती है वो one आती है और इसमें group D यानि group D के लिए ये post आती है तो हर्यारा में group D की काफी दिनों से ये pending थी विकैंसिस अब आ गई है तो सबसे पहले देखते हैं total post है इसमें total जो post है वो 18,000 18,218 यानि 18,218 इसमें total post है जर्नल के लिए 8,312 post है SC की 4,245 post है BCA में 3,345 और BCB में 2,316 तो काफी अच्छी post हैं इसमें इसके लाबा इसमें काफी categorize किया गया है non ESM, ESM, ESP और बाकी PWD candidate आदे के लिए तो सभी category में इक post हैं काफी अच्छी हैं यानि 18,000 post हैं काफी जादा होती है और important भी है सभी category के लिए इसमें minimum qualification जो है यानि Newton योग किता जो है हमारी education वो दस्मी हैं यानि matriculation आती है, 10th आती है हमारी तो 10th से उपर के students अभी इसको भर सकते हैं हिंदी संस्कृत यानि दस्मी में हिंदी संस्कृत बहुती necessary होता है कि हिंदी और संस्कृत में से एक subject आपके पास होना चाहिए 42 वर्ष सकती है जो काफी important है इसमें extension भी है यानि इसमें category बाले students जो है उनको इसमें छूट मिल जाती है बाकि इसमें 10 साल 5 साल की अलगलग छूटें इसमें दी गई है तो फिर आता है pay scale pay scale जो है 16,900 से लेकर 53,500 के बीच में दिया गया है इसमें 18,000 पोस्टें याद रखनी है अब इसमें fees देख लेते है fees में जो है इसमें male female के लिए hundred आते है जो category 1 में आते है उनके hundred है female of harwana यानि अगर female हल्याना से है तो उनकी 50 रुपे fees है और SC और BC candidate की 50 रुपे और female की 25 रुपे fees आती है तो यानि अधिक फीस नहीं है 100 रुपे अधिकतम है इसमें और 50 रुपे नॉर्मल है और 28 रुपे जो है जो female है डेक्वर क्लासी में उनकी fees आती है तो काफी अच्छी है ये fees कम है इसमें और 10 पे है ये अब आता है क्राइटेरिया यानि इसमे हमारा क्राइटेरिया क्या रहेगा selection का तो सरकार ने बताया है कि ग्रूप D के लिए जो हमारी पोस्टे आई है इसमें 100 marks total 100 marks का सारा जो एक्जाम होगा total system होगा 100 marks का तो hundred में से अधिक्तम score करने हुए हो इसमें written marks 19 का देरक है यानि 90 नमबर हमारे paper के होंगे exam के होंगे तो 10 नमबर 10 marks इन्होंने दिये है social economic criteria और experience को यानि 10 नमबर में से आपको अधिक्तम देने हैं जो आपके experience के हो सकते हैं या आपके social economical background के हो सकते हैं 90 नंबर का आपका पेपर आएगा और 10 नंबर का आपका आएगा इसमें socio-economy background और experience experience के इसमें 8 नंबर है यानि अलग से देखें अगर experience के इसमें 8 नंबर आते हैं और जो 10 नंबर में से दिया गया है यह socio-economy condition है अगर कोई family में आर्थे ग्रूप से weak है या कमजोर student है तो उनके लिए इसमें 10 में से दिये गए है तो 5 marks इसमें अलग से announce कर रखे हैं जिनके घर परिवार में या जो भी उनके person है उनके लिए कोई regular employee नहीं है अगर वो सरकारी नौकरी में नहीं है तो उनको 5 नंबर इसमें मिलेंगे अगर कोई लड़का जो है जिसके पिता की death हो चुकी है उसके लिए भी 5 marks यहां announce किये गए है और 5 marks उन student के लिए है जो काफी week category से आते हैं जो हर्याना में nomadic tribe है उनके लिए 5 नंबर दिये गए है अब देख लेते हैं इसमें exam क्या क्या है एक्जाम आपको पता है 100 question आएंगे 100 question आएंगे जिसमें से 75 परतिसत यानि 75% बेटे जो है जिसे जीके कहते है reasoning, mathematics, science English, Hindi इसके लिए होगा यानि 75 question जो है 75 question हमारे जो है जब जीके के reasoning के math, English, Hindi आगी के आएंगे यह HSSC के normal paper जैसा है पहले भी ऐसे होता था कि GK reasoning math आगी के 75 परतिसत question आते थे 25 परतिसत question जो है यह पहले की तरह है कि 25 परतिसत question जो है यह हर्याना की GK के आते हैं यानि 25% जो question है वो हर्याना की history, हर्याना का current affair, literature, geography civics हो गया, environment हो गया, culture हो गया तो 25 परतिसत जो है यह हर्याना की GK के question है और 75 परतिसत जो है general paper आएगा तो काफी important रहेगा 100 question आपको देखने है 100 में से अधिक से अधिक score करना है और 100 question के आपके 1 question की weightage जो है 0.9 होगी यानि 1 question 0.9 marks का आपका होगा तो काफी important है बाकी आप इस इसमें experience को भी देख सकते है experience के 8 marks 8 आपके minimum या sorry maximum हो 10 में से आपको अधिक्तम experience के 8 मिलेंगे और 1 साल का 0.5 यानि 1 साल अगर experience है तो आपको 0.5 marks उसके मिलेंगे 16 साल का अगर experience रहा तो आपको 8 marks इसमें यहाँ पर मिलेंगे तो यह आप ध्यान से इसको notification को पढ़े क्योंकि यह आपके लिए ज़रूरी है इसको फिर बाकी online form भरने के लिए आप तो जो भी minimum document upload करने है साथ के साथ भो देखे online scrutiny होगी document की computer based होगी तो यह ध्यान रखे original document को proper रूप से scan करें और सही तरीके से उसको add करें कोई गलती ना रहे बाकी rejection के इन्होंने कारण भी देखे हैं कि कहां कहां से आपका form reject हो सकता है यह भी ध्यान से पढ़े तो आपको यह form जो है विकैसी ध्यान से पढ़नी है और इसमें date of apply जो है 29 तारीख है और last date जो है वो आईगी आपकी 18 से तंबर तो 20 दिन के अंदर आपको form भढ़ना है तो मेरी advice है कि form को देखें पढ़ें कहें और फिर इसको 39 के बाद इसको online form को fill करें और यह काफी important vacancies है हर्याना के अभी के system के हिसाब से अगर यह vacancy अलाउंस होई है